कि अड़ें कि अड़ेंगें अजय है हैं आध करा दो दो है का अजय है और अजय है अजय है अजय है आधिया है अज़ाइन नियुक्ति दो कि अजय आधिक है आपको बहुत इमाइदा टॉपिक क्या है आज भी जालते हैं कि सबसे पहले हम क्या करेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं किसी इलिमेंट का एकुविलेंट वेट के सिंद्ध करते हैं किसी इलिमेंट का एकुविलेंट वेट के से निकालेंगे उस पर बात करते हैं तो सबसे पहले हम जानना है कि तत्तव का एकुविलेंट वेट है क्या कि तत्तव का समपुल लेभार प्रिया तत्तव का एकुविलेंट वेट वेट क्या है किसी तत्तो का एकुविलेंट वेट क्या है संपुल्य भाग भाग के विचार से वह भाग है जो हाइडोलन के हाइडोलन के एक भाग अक्सिजन के अक्सिजन के आज भाग तथा पूरीन के पूरीन के पाइटिस पॉइंट पाँच भाग बाइट पाँच भाग से वह बता है या उनके यहोडिक से से इस्थाविक नता है है यह हो गया किसी इलिमेंट का एक्यूबेंट इस्थाविक नता है किसी इलिमेंट का एक्यूबेंट करता है कि मास के विचार से मास के विचार से जिसका हुआ पार्ट होता है जो हाडल के एक भाग आक्सिजन के आठ भाग और पोलिन के पार्ट इसकोएंट पांच भाग से लिया करता है कंबाइन करता है या क्या हता है किसी भी तत्यों का एक्विलेंट निकाले लिए यहां पर उसका क्या है क्या है क्या है के एक भाग से क्या करता है इसका मतलब यह हुआ इसका मतलब यह हुआ कि अगर हमको किसी तत्यों का एक्विलेंट निकाला है तो तीन तरीका से निकाल सकता है एक हाड़न के हिसाब से एक ऑक्सिजन के हिसाब से और एक कोलिड के हिसाब से ठीक है किसे इसे इद्वारा सुचित किया जाता है यह एक नमबर है इक्विलेंट वेट को बड़ा लेतर इसे दिनूट कियाता है इक मतलब गया इक्विलेंट वेट इक मतलब क्या हुआ एक्विलेंट वेट और इक्विलेंट वेट इक नमबर है इसका यूनिट नहीं होता है इसका कोई भी उनिट इंड़न वात रख नहीं होता है जाना अगर नहीं होता है तो चलिए हम बात करते हैं में तक्का संत्र ले वाद अब है आगे मैंने बढ़ा की तत्तों का सम्तल्य बार जोता है किसे सम्तल्य वार्ट वार्ट की विचार से हृर्डेलन की एक भार, ऑप्सियान की आठ भार, पोलुणके पानिस्मेट गाता है इसलियो करता है ततत्योग का भार, बाटा हाइल जुन, बाटा हाइल जुन, राधा हाइल जुन, पुल, तोत्योग। भार, बटा, हड़वाद क्या है ऑप्सिजन, ऑप्सिजन का भार, इंजु कितना भार, आठ भार, प्यों गया आठ, खड़वाला, तब तो का भार, बटा, खड़वाद क्या भार, भार, इस ग्यक्ति की किशन के, क्या बटा, बटा, हडोल आपक, भार, एस थ्रव लिएज करेंगे, इस थर्ववन दिभार, अगल ऑक्षिजयन के इस ब क्या के अता है, डिएजान का भार, फ्यों आपक पहले आप मैंने क्या क्या अभी मैं आपको बेसिक बता रहा हूं बाद मैं इसको नुम्रिकल में बता हूं का तो अभी क्या है आपको बताया है अब मैं आपको अडूप हिसाब से यानि की आपन की आपको अडूप हिसाब से यानि की कर सकते हैं तो चलिए मास्क हिसाब से नेक्स्ट में बताऊंगा अभी मैं आपको क्या आपको नुम्रिकल बता रहा हूं तो जैसे ही आपको हाड़िंग के रिस्पर्ट्व में कहाएगा अब अब लुदा वन ऑप्सिजा के रिस्पर्ट्व एफ फर्मूला टू और वोडिंग एश्में देटा पांसे पांसे इस्ट केलिए करता है तो जातु का समत्राइब निकाले अब कुस्त में दिया है कि 24 ग्राम ऑफे मेटल्स कंबाइन स्वेड़ और यहां पर देखिए नहां में करता है। कर लबं अब आप अब ऐसे को एक कि आप आपको कि ना तुल गार तुल आ है कि ना सबस्क्राइब कि विला है एक हम रहे है दो आप कि आप इसमें कि ना पस्राइब युद्णय। इसलिे द्धात्य। लिएफ। ही फतीओ का संतुल लिभार। इसको को मैं सने हैंoliims द्धात्य। लिएफ। झाथवेफ। छिब डात्य। अर्फाववक्हा सुन क्यूर्फ सम्तल लिभार। लिएसनेो लिएफ॥। फतीओ काम मेद्ध। मेटर मेटर लिए कि भेलेंट ट्वित्ट हम लिए अपड़ा था त्यर्व का बटा हरुल को भार है टो है तो है जलाट को भारहं टो है तो तो जुपऻ आखिए लाटिव दाटिव टबहर है किछ दो तुम्ट है कि अघाएद है कि बेतल का कि ‫मास दी जिए